बिचली का एक अन्धा बल कबर के चिराख की तरह अपने सुर्फ राक्षनी पहरा रहा था। दूरे से हटी हुई दिवारे हैवतनाक राक्षतों की तरह अंगडाईया लेती हुई मालू हो रही थी। चमूत्रे पर बनी हुई हंगेत्यों में आग की आखरी चिंगारियां भरकर अपनी मौद का मातम कर रही थी। एक बिचली के चूले पर लखी हुई केथली का पानी नाम आलू हुए उक तिस चीज़ पर खापोशका सी असरा था। दूर कोने में पानी के नल के पास एक चोटी उमर का लड़का बैठा बरतन साफ करने में मच्जूल था। यह इंस्पेक्टर साहब कर नौकर था। बरतन साफ करते वक्त यह लड़का कुछ गुनगुना रहा था। यह अलवाद ऐसे थे जो उसकी जबान से परेर किसी कोशिश के निकव रहते। जी आया साहब, जी आया साहब, बस अभी साफ हो जाते हैं साहब। अभी बरतनों को साफ करके पानी से दोकर तरीने से रखना भी था। और यह काम चलनी से ना हो सकता था। लड़के की आखने नीम से बंद हुई जा रही था। सक, सक, भारी हो रहा था। अगर काम किये बगएर आरा, यह कैसे मुंकिन था। विजली का जूला बदस्तूर एक शोर के साहथ नीले शोरों को अपने हलक से उगर रहा था। केत्ली का पानी उसी अंदाज में किलखिला करना सरा था। अचानक लड़के ने नीन के ना पाबिले मखलूम हमले को मैसूस करते हुए अपने चिसम को एक जुंबिश दे। और जी आया साहब जी आया साहब गुनगुना था हुआ फिर काम में मच्बूल हो गया। जीवान गिलों पर जुने हुए बड़तन उस लड़के को एक टिकी लगाए देख रहे थे। पानी के नल से रोजाना एक ही वाक्या देखकर पत्रों की सूरत में आसु टप टप गिर रहे थे। बिचली का बल फैरस उस लड़के की तरफ देख रहा था। कमरे की फिर्दा सिस्कियां भरती भी मालूम हो रही थी। वासिम वासिम जी आया सहाब। लड़का जो उन्ही अलफास की गर्दान करना आता भागा वो अपने आका के पास के है। इंस्पेक्टर सहाब ने कंबल से न्गू निकाला और लड़के पर खफा होते वे कहा। देवकूफ के बच्चे आज फिर यहां सुराईयो ग्लाश रखना भूल गया है। अभी नहीं सहाब, अभी नहीं है। कमरे में सुराईयो ग्लाश रखने के बाद वो अभी बटकन साफ करने के लिए बैठाई ही था। जिप्र उत कमरे से आवाज आई। कासिम, कासिम। जी, आया सहाब। कासिम भागता हुआ अपने आखा के पास गया। बंबई का पानी किसकदर खराब है। जाओ, पार्सी कोटल से सोड़ा लेकर आओ। बस भागे बजाओ, सक्ष प्यास लग रही है। बहुत अच्छा सहाब। कासिम भागा हुआ गया। और पार्सी के होटल से जो घर से आधी मील के फासले पड़ता ह। सोड़े की पोतल ले आया। और अपने आखा को ग्लास में डाल कर देगी। अब तुम जाओ। मगर इस वक तक क्या कर रहे हो। बरतन साफ नहीं हुए क्या। अभी साफ हो जाते हैं साफ। और हाँ बरतन साफ करने के बाद मेरे काले बुट को पॉलिश कर देना। मगर देखना रहतियात रहे। चमड़े पर कोई खराश ना आए। वरना कासिम को वरना के बाद का चुमला अच्छी तरह मालूम था। बहुत अच्छा साफ। कहते हुए वह बैवर्ची खाने में वापस चला गया। और बरतन साफ करने शुरू करती है। अब नींद उसकी आखों में सिम्टी चली आ रही था। बलके आपस में मिली जा रही था। सर में जीसा उतर रहा था। यह ख्याल करते हुए के साफ के बूर्ट भी अभी पॉलिश करने है। खासिब ने अपने सब को जोग से जुंपिश दी। और वही रागलापना शुरू किया। जी आया साफ। जी आया साफ। अभी साफ हो जाते हैं साफ। मगर नीन का तूफान हजार बंद बांगने पर भी न रुका। आप उसे महसूस होने लगा कि नीन जरूर गल्बा बाकर रहेगी। लिकिन अभी बर्तनों को तोकर उन्हें अपनी अपनी जगा पर रखना बाकी जा। उस वक्त उसके खयाल उसके दिमाग में एक अजीव सा खयाल है। इस खयाल को बाकियाना मानते हुए कासिम ने छोड़ दिया। और बर्तनों जंदी जंदी इराक मरना शुरू करती। थोड़ी देर के बार जब दीन फिर आई। उसके चीव में आया कि उबरता वापानी अपने सरपर उड़े ले। और उस अंजानी ताकत से जो उसके काम में हारिश हो रही है निशात पाए। मगर इतनी हिम्मत नहीं हुए। फिर बड़ी मुश्कित हैं उबरत पानी के चीटे मार मार कर उसके सब बर्दनों का आखिर साफ कर लिए। इक काम करने के बाद उसने इत्मिनान का सांस लिया। अब वो आराम से सो सकता था। और नीद, वो नीद जिसके लिए उसकी आप्षें और दिमाग शित्त से इंतिजार करें थे, अब बिल्कुल नजदी की। अब बाहर वारामदे में अपना बिस्तर बिशा दिया। और लेग गया। लेकर इससे पहले के नीद उसे अपने आराम दे बाजुमों में थाम ले उसके काल कि आवा से बूझ उठे। बहुत अच्छा साब, अभी पॉलिश करता हूँ। बड़बड़ाता हुआ कासिम बिस्तर पर से उठा। जैसे उसके आखा ने अभी अभी पूट पॉलिश करने का हुक्म दिया हूँ। अभी कासिम पूट का एक पैर भी अच्छी तरह पॉलिश ना करने पाया था। कि नीद ने उस ते वजी पर विला दिया। सूरज की किरने मकान के शीशों से अंदर आई। कासिम के जिंदगे में एक और मेहनत के बाप का इदाफा हुए। सुभा जब इंस्पेक्टर साहब ने अपने नौकर को बाहर बरामदे में बूटों के पास सोया हुआ देखा तो उसे ठोकर मारका जगाते वे कहा। कासिम के मुझ से इतना ही निकला था कि उसने अपने हाथ में बूट साफ करने का प्रश्टेखा। कि फॉर्मनी मामले को समझते हुए उसने कांपती हुई आवाज में कहा। मैं मैं सो गया थैं साहां। मकर अगर बूट अभी पॉलिश कर जाते हैं साहां। यह कहते हुए उसने जल्दी जल्दी बूट को लगशन लगड़ना शूब कर दिया। बूट पॉलिश करने के बाद उसने अपना बिस्टर टाइट किया। और उसे ओपर के कबरे में रख्रेशन आगिया। कासिम। जी आया साहाब। कासिम भागा हुआ नीशे आया। और अपने आका के पास खड़ा हो गया। देखो, आज हमारे आख मैमान आएंगे। इसलिए बाबर्ची खाने के तवाम बरतन अच्छी तरह साफ कर रखना। फर्ष भी भुला हुआ होना चाहिए। इसके इलाबा तुम्हें ड्रॉइंग रूप की तस्वीरों, मेजों और कुर्सियों को भी साफ करना होगा। समझे। अगर खयाल रहे, मेरी मेज पर एक तेज धार चाफु पड़ा हुआ है। उसे मच छेड़ना। मैं अब दफ्तर जा रहा हूँ, अगर ये काम दो गंड़े से पहलो जाना चाहिए। बहुत पहत्तर सहाब। इंस्पेक्टर सहाब दफ्तर चले गए। कासिम बावर्ची खाना साफ करने में में मश्गूत हो गया। देड़ घंड़े की महिनत के बाद उसने बावर्ची खाने के तमाम कांगों फत्म करते है। और हात्पाओं साफ करने के बाद जाड़न लेकर मुलाकाती कमरे में चला गया। वह अभी कुर्सियों के जाड़न साफ कर रहा था। कि इसके ठाकेवे दिमाग में तफ्वीर से शिच रही है। क्या देखता है कि उसके आफ पास बरतनी बरतन पड़ें। पासी राख का एक धेर लग रहा हुआ हवा जोरों पर चल रही है जिसे वह राख उर्वरकल ख़दा को काला बना रही है। अचानक उस अंधेरे में एक लाल सूरज नमूदार हुआ। जिसकी खून की प्यासी गिरने बर्ट्शियों की तरह हर बरतन के सीने में गुज गई। जमीन खून से शराबोर हो गई। फिज़ा खुशी के कामों से मामूर हो गई। खुशी मिया मंज़र देख को खबरा गया। और इस वैशतना खाफ से बेदार होकर जी आया साहब। कहता हुआ फिर अपने कामें मश्गूल हो गया। थोड़ी देर के बाद उसकी आँखों के सामने एक और मंज़र रख करने लगा। अब उसके सामने छोटे छोटे लड़के आपस में कोई खेल खेल रहे थे। अचानक आधी चलनी शुरू हुई। इसके साथ ये बदनुमा और भयानक राख्षस नहुदार हुआ। कि उस सब लड़कों को निकल गया। कासिम ने सोचा कि वो राख्षस उसके आपारा हमशकर था। वैसे तक के मामले में उसे कहीं बढ़ा था। अब उस राख्षस ने जोड़ जोड़ से धकारना शुरू किया। कासिम सर से पहर तक लड़स गया। अभी तमाम कमरा साफ करना था। और वक्त बहुत कम रह गया था। चुनांचे कासिम ने जल्दी जल्दी कुर्षियों पर जाड़ना शुरू कर दिया। अब ही वो कुर्षियों काम खतम करने के बाद मेज साफ करने जा रहा था। उसे अच्छानक खयाल आया। आज महमान आ रहे हैं। खुदा मालूम कितने बरतन साफ करने पड़ेंगे। और ये नीम कंबर कितनी सदा रहे हैं। मुझे तो कुछ ना हो सकेगा। ये सोचने वक्त वह मेज पर रखी हुई चीजनों को पहुच रहा था। अच्छानक उसे कलमदान के पास एक खुला हुआ चाकू नजर आया। वही चाकू जिसके मुतालिक उसके आगा ने कहा था कि बहुत तेज है। चाकू का देखना था जिए उसके जबान पर ये लफ्द खुर्बख जारी हो गए। चापू तेज धार चापू तेहीं तुम्हारी नजरी है। आशिब ने तेज धार चापू उठाकर अपनी उंगली को फेर दी है। अब वह शाम के वह बत्तम साथ करने की मेहनत से बहुत दून थे। और नीद प्यारी प्यारी नीद अब उसे आसानी से नसीब हो करती थी। उंगली से खून की लाल धाधार बह रही थी। सामने वाली दवाद की लाल रॉच्चा इसे क्ली चंकी रही। कासिम उस खून की धार को मसरत भरी आखों से देख रहा था और मुह में ये गुनगुना रहा था। थोड़ी देर के बाद वो भागा हुआ अपने आका की बीमी के पास गया। कि जनान खाने में बैटी सिलाई कर रही। और अपनी जखमी उंगी दिखा कर कहने लगा देखे देखे बीबी जी अरे कासिम ये तुने क्या किया कॉमबर साहब के चाको पर छेड़ा होगा तुने बीबी जी बस मीट साफ कर रहा था और उसने कार्ट खाया अबे सुवर अब हस्ता क्या है इधरा मैं उस पर कपड़ा बांदू हूँ मगर अब बरता तो सगी आज ये बरतन तेरा बाप साफ करेगा कासिम अपनी जीट पर जेरे लगा मुस्कुरा रहा था उंगली पर पट्टी बढ़ा कर कासिम फिर कमरे में आ गया अब बेस पड़े वे खून के धबों को साफ करने के बाद खुशी-खुशी अपना काम पत्ब करते है अब उस नमकराम बावर्ची को बरतन साफ करने होंगे जरूर साफ करने होंगे क्यों में या मिट्टू कासिम ने इंतहाई मसरत में खिड़की में लटके हुए तोके सगरियात किया शाम के वक्त महमान आये और चले गए पावर्ची खाने में साफ करने वाले बत्रोंगा एक धेर लग्या इस्पेक्टर साहब कासिम की जखमी उंग्री देखकर बुरी तरह बरसे और जीख खोल कर गालिया दी मगर उसे मजबूर ना कर सके शायद इसलिए कि एक बार उनकी अपनी उंग्री में कलंग तराश की नुप छुचाने से बहुत दर्द महसूफ गए आका की खवगी आने वाली मसरत पिर बुला दी और कासिम पूर्ता फांता हुआ अपने प्रिस्तर में जा लेता है तीन चार रोस तक वर्तन साफ करने की मुसीबते बचा रहा है मगर उसके बाद उनकी का जखम भरा है अब फिर वहीं मुसीबत नमुदार हो गई कासिम साहा के जुराबे और कमीज दो डालो बहुत अच्छा बीबी जी कासिम इस कमरे का फर्श कितना बग्दुमा हो रहा है पानी लाकर अभी साफ करो देखना कोई दाग धबा बाकी न रहे बहुत अच्छा साहाब कासिम अरे शीषे के ग्रास कितने चिकने होने हैं इने नमक से साफ करो जी अच्छा साहाब कासिम ये तोते का पिंजरा कितना गरीज हो रहा है इसे साफ क्यों नहीं करते अभी रगता हो बीबी जी कासिम अभी जाड़ुवाल आता है तुम पानी डालते जाना तो सीडिया आपको धोड आलेगा जी अच्छा साहाब कासिम जड़ा भाग कर एक आने के दही तो ने आना अभी चला बीबी जी कासिम काम की जयाती और आरांगे के तहें से टना गए हर रोज उसे आदी रात तक काम करना पड़ा अपे सुबह सुबह चार बज़ें तरी तक नास्टे के लिए चाहे तएक जयादा एक रोज इंस्पेक्टर सहाब की मेज साफ करते वक्त उसके हाथ खुझबा खुझ चाफुनी तरह बढ़े थी और एक लम्हे के बाद इसकी उंग्ली से फूल बहरा था इंस्पेक्टर सहाब और उनकी बीवी कासिंटी ये हरकत देखकर बहुत खाफा हुग है चुनांचे स अगर परतनों का धेर साफ करने से अराम बिल गया ये साउता कुछ बुरा नहीं था कुछ दिनों के बाद उसकी उंग्ली का जख्मती गो गया अब फिर वही काम की बरमार शुनू थी 15-20 रोज गधों किसी मशक अपने गुजर गया इस अरसे में तासिम ने एक बार बार जाके चाकू से फिर अपनी उंग्ली कर ले अगर अब मेश पर से वह चाकू उठा दिया गया था और बावर्ची खाने वारे छुरी में धार नहीं थी एक रोज बावर्ची बीमार पढ़ गया है अब उसे हर वक्त बावर्ची खाने में मौजूद रहना पड़ता है कभी मिर्चे पीष्टा कभी आटा गूता कभी कोई लोगो जला देता है बतना सुबा से लेकर आधी रात तक उसे कानों में अभे कासिम ये कर अभे कासिम आवाज है बूचती रहती है बावर्ची दो रोज तक ना रहा है कासिम की नन्नी चाम और हिम्मत जबाद देंगे तो सिवाए काम के और चारा ही क्या करता है एक लोग से मालिक ने उसे हलमारी साफ करने को का जिसमें दवा की शीशिया और मुक्तलिफ चीदें पड़ी हु देख को पकड़ते ही उसने अपनी उंगली में दूर तक चरी है इससे बहुत बड़ा जखन बन गया है कासिम ने बहुत कोशिश की कि ये खून निकलना बंद हो जाए मगर जखब का मुग बढ़ा था बना था सेरो खून पानी की तरह बह गया है ये देखकर कासिम का बीबी जी मेरे उंगली में सहाब का उस तरह दुद गया है जब इंस्पेक्टर सहाब की बीबी ने कासिम की उंगली को तीसरी मटबा जखमी देखा तो फॉरन मामले को समझ देख चुपचाप उठी और कपड़ा निकालकर से उंगली में बांद दिया और कहा कासिम अब तुम्हारे घड़ में नहीं रह सकते हैं वो क्यों बीबी जी ये साहब से दर्यास करता है साहब का जाम सुनते ही कासिम का रंग और भी सशेद हो गया चार बज़े के करीब इंस्पेक्टर साहब दफ्टर ते गा रहा है और अपनी बीबी से तासिम की नई हरकत सुनकर उस समझते हो कि हम लोग अंधे हैं और हमें बार बार धोका दिया जा सकता है अपना पिस्तर बुढ़िया दबाकर ना किसी दमिया जब भाग जाओ तुम जैसे नौकरों की कोई ज़रत ने हैं समझे मुदर मुदर साहब साहब का बच्चा भाग जा यहां से तेरी बखाया तन सब्सक्राइब निगाहों से देगा तोते में भी खामोशी में उससे कुछ कहा और वो अपने बिस्तर लेकर सीडियों से नीचे उतर गया तर अचाले कुछ ख्याल आया और भागा हुआ अपने आका की बीबी के पास गया और बड़ी डर्द बरी आवाज में इतना कहकर सलाम बीबीजी मैं हुमेशा के लिए आपसे रुकसत हो रहा हूँ वहां से रुकसत होगे सरकारी अस्पताल सरकारी अस्पताल में एक कम उमर का लड़का दड़ की शिंदत से लोहे के पलंपत करवटें बदल रहे पास ही दो डॉक्टर बैठे हैं उन में से एक डॉक्टर अपने साथी से कह रहा है जखम खतरनाक सूरत इक्तियार कर गया है हाथ काटना पड़ेगा बहुत बेटर ये कहते वे दूसरे डॉक्टर ने अपनी नोट बुक में उस मरीज का नाम दर्ज कर लिया एक लगडी के तख्ते पर जो चारपाई के सिरान ने लटका हुआ था ये अलफाज दिखे थे नाम मुहम्मद कासिम बद अब्दुर्रह्मार तो ब्रैकेट मर्वूम उमर दस साथ तो